दोस्तों, झारखंड में मोदी और अमित शाह के लिए हेमंत सोरेन ने ऐसा जाल बिछाया है कि भाजपा को अब उससे बाहर निकल पाना बहुत ही मुश्किल हो गया है। भाजपा के एक के बाद एक विकेट गिरते जा रहे हैं। अब जो खबर आ रही है वो भारतीय जनता पार्टी को कहीं का नहीं छोड़ने वाली है, क्योंकि सबसे बड़ा विकेट गिरने वाला है। चंपाई सोरेन की JMM में वापसी होने की खबर आ रही है। सीएम हेमंत सोरेन के भाई बसंत सोरेन ने बड़ा दावा किया है और इस खबर के बाद भाजपा में हड़कंप मचना तय माना जा रहा है। बसंत सोरेन ने कहा है कि चंपाई सोरेन हमारे गार्जियन थे और हैं, दुख है कि वो दूसरे दल में चले गए हैं, लेकिन उम्मीद करते हैं जल्द ही वो घर वापसी करेंगे, घर को वापस लौटेंगे। क्या ऑपरेशन हेमंत के तहत चंपाई सोरेन भाजपा को झटका देने जा रहे हैं? भाजपा को बड़ा झटका देने की तैयारी में है इंडिया गठबंधन। जिस तरीके से भाजपा में धड़ाधड़ इस्तीफे हो रहे हैं, इससे अब झारखंड की तस्वीर बहुत हद तक साफ हो चली है कि एनडीए गठबंधन पूरी तरीके से बैकफुट पर जाता हुआ दिखाई दे रहा है। दोस्तों, जिस तरीके से हेमंत सोरेन के भाई बसंत सोरेन ने दावा किया है कि चंपाई सोरेन बहुत जल्द घर वापसी करेंगे और आपको एक दो दिन में और बड़ी खबरें देखने को मिलेंगी। उन्होंने साफ कहा है कि नेताओं की एक लंबी लिस्ट है जो भाजपा छोड़कर JMM का दामन थामने जा रहे हैं। जब से चुनाव की तारीखों का ऐलान हुआ है, अभी तक कम से कम दस से ज्यादा नेताओं ने पार्टी छोड़कर प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा देकर JMM का दामन थाम लिया है। राहुल गांधी की रांची में रैली हुई, उसके बाद से ये हेमंत सोरेन ने पूरी तरीके से जाल बिछाया। अब वो जाल में कहीं ना कहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अमित शाह फंसते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि जिस तरीके से हेमंत सोरेन ने चंपाई सोरेन को मुख्यमंत्री बनाया, उसके बाद जब हेमंत सोरेन जेल से बाहर आते हैं तो चंपाई सोरेन को मुख्य मुख्यमंत्री पद से हटा देते हैं। उसके बाद भाजपा का दामन चंपाई सोरेन थाम लेते हैं। क्या अब चंपाई सोरेन को भी झारखंड की हवा पूरी तरीके से साफ दिखाई दे दी है कि किसके पक्ष में चल रही हवा और भाजपा की क्या हालत वास्तव में झारखंड में बहुत ज्यादा खराब हो चुकी है, क्योंकि चंपाई सोरेन जो अभी JMM छोड़कर गए थे, अब बसंत सोरेन ने बड़ा दावा किया है कि वो वापसी करने वाले हैं, बहुत जल्द घर वापस लौटने वाले हैं। चंपाई सोरेन की JMM में होगी वापसी, सीएम हेमंत सोरेन के भाई बसंत सोरेन ने किया बड़ा दावा। झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन के छोटे भाई बसंत सोरेन ने कहा कि चंपाई सोरेन हमारे गार्जियन थे, हैं, दुख है कि वो दूसरे दल में चले गए हैं, लेकिन उम्मीद है कि बहुत जल्द वो हमारे घर वापसी करेंगे। बसंत सोरेन का बयान ऐसे समय में आया है जब भारतीय जनता पार्टी चंपाई सोरेन को टिकट दे चुकी है। सरायकेला विधानसभा सीट से उन्हें भाजपा ने उम्मीदवार बनाया है। अगस्त में JMM से इस्तीफा देते हुए भाजपा में शामिल हो गए थे। उनका दावा है कि इस बार झारखंड में भाजपा की सरकार बनने जा रही है। तो आप देखिए कि कुल लड़ाई तिरासी सीटों की है। चंपाई सोरेन ने जिस तरीके से कहा, अगस्त में पार्टी से इस्तीफा दिया और भारतीय जनता पार्टी का दामन थामा, लेकिन अब जो बसंत सोरेन ने दावा किया है कि बहुत जल्द वापसी करने वाले हैं और उनकी जिस तरीके से लगातार नेता पार्टी छोड़कर JMM का दामन थाम रहे हैं, उसी के क्रम में एक बड़ा विकेट गिराने की तैयारी में JMM के तमाम नेता कर चुके हैं। जिस तरीके से हेमंत सोरेन ऑपरेशन चलाकर झारखंड में भारतीय जनता पार्टी के लिए पूरी तरीके से बिसात बिछा चुके हैं हेमंत सोरेन, अब चंपाई सोरेन को लेकर जो दावा किया जा रहा है कि वो बहुत जल्द पार्टी में आने वाले हैं, इससे कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी को झारखंड में बड़ा नुकसान होता हुआ दिखाई दे रहा है। जिस तरीके से गृह मंत्री अमित शाह लगातार महाराष्ट्र और झारखंड चुनाव की तारीखों का ऐलान होने के बाद नेताओं के साथ बैठक कर रहे हैं और जिस तरीके से अब रणनीति बनाई जा रही है, लेकिन उसी बीच नेताओं का पार्टी छोड़कर जाना कहीं ना कहीं टेंशन में इन तमाम नेताओं को डाल रखा है। देखिए, साफ तौर पर बसंत सोरेन ने कहा कि भाजपा छोड़कर काफी लोग JMM ज्वाइन कर रहे हैं और आने वाले दिनों में और भी लोग JMM में शामिल होंगे। उन्होंने लुइस मरांडी को लेकर कहा कि यह राजनीति है, कल वो विपक्ष में थी, आज हमारे साथ हैं। तो साफ तौर पर जिस तरीके से ऑपरेशन हेमंत के जरिए से झारखंड में लगातार भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को तोड़कर JMM में शामिल कराया जा रहा है और इंडिया गठबंधन के साथ आ रहे हैं, जहां से अभी चंपाई सोरेन आते हैं, भाजपा ने उनको टिकट दिया है, उनके बेटे को भी टिकट दिया है। अभी तक JMM ने अपने वहां पर प्रत्याशी का ऐलान नहीं किया है। तो जिस तरीके से बसंत सोरेन दावा कर रहे हैं वो क्या सच साबित होता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि JMM ने अभी तक प्रत्याशी नहीं उतारा है। तो क्या चंपाई सोरेन को भी हवा पूरी तरीके से दिखाई दे दी है कि किसके पक्ष में है और सरकार कौन बनाने जा रहा है? क्योंकि कुछ दिन पहले वो कह रहे थे कि भाजपा की सरकार झारखंड में बनती हुई दिखाई दे रही है, लेकिन अभी तक जब JMM ने अपना प्रत्याशी नहीं उतारा है तब ये कयास लगाए जा रहे हैं कि चंपाई सोरेन भी अब हेमंत सोरेन के पास फिर से वापस। इसलिए आप देख रहे होंगे कि JMM कोई भी बड़ी टिप्पणी चंपाई सोरेन पर नहीं की गई है। क्या अंदर अंदर ये बात चल रही थी कि अगर ये होता है तो चुनाव के ऐन नजदीक के वक्त हम फिर से पार्टी में वापस आएंगे और घर वापसी की तैयारी पूरी तरीके से क्या की जा चुकी है। अगर चंपाई सोरेन वापस आते हैं तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह फिर क्या करेंगे? जिस तरीके से पार्टी में उनको लाया गया, उसके बाद जितने भी नेता पार्टी छोड़कर जा रहे हैं, सबके सब यही बोले कि जितने दल बदलू हैं उनको खास तवज्जो दी जा रही है। जो भारतीय जनता पार्टी लगातार विपक्ष की पार्टियों पर कहती थी कि परिवारवाद है, यहाँ पर एक ही परिवार का कब्जा है। अब उसी भारतीय जनता पार्टी ने झारखंड और महाराष्ट्र में परिवार पर खास तवज्जो दी है, क्योंकि चंपाई सोरेन को भी टिकट दिया, उनके बेटे को भी टिकट दिया और उनके करीबियों को भी टिकट मिला है। तो जिस तरीके से परिवारवाद का घोर विरोध थे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, अब वही पूरी तरीके से उनके पार्टी में परिवारवाद होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो जितने भी नेता पार्टी छोड़कर जा रहे थे, सब यही कह रहे हैं कि दल बदलुओं को खास तवज्जो दी जा रही है, जो पार्टी के कार्यकर्ता हैं उनको कोई अहमियत अब भाजपा में नहीं मिल रही है और पूरी तरीके से एक ऐसी लॉबी है जो झारखंड में कब्जा करना चाहती है, हम किसी तरीके से नहीं होने देंगे। तो इस एक खबर ने और इस एक बयान ने, बसंत सोरेन के एक बयान ने पूरी भाजपा को अंदर तक हिलाकर रख दिया है। क्या चंपई सोरेन अगर साथ छोड़कर जाते हैं तो किस मुद्दे पर भारतीय जनता पार्टी झारखंड में चुनाव लड़ेगी? क्योंकि सबसे बड़ा मुद्दा यही बनाया गया कि हेमंत सोरेन अपने परिवार के साथ जब इंसाफ नहीं कर पा रहे हैं तो फिर कैसे राज्य के लिए काम करेंगे। लेकिन हेमंत सोरेन ने साफ तौर पर यह कह दिया कि चुनाव आयोग पूरी तरीके से निष्पक्ष नहीं है, वो अपने मशीनों के जरिए से खेल करने की तैयारी कर रहा है, लेकिन हम पूरी तरीके से चाको चौबंद हैं, ऐसा कहीं भी नहीं होने देंगे। तो इस पूरे मामले पर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है कि जिस तरीके से लगातार धड़ाधड़ इस्तीफे हो रहे हैं, एक के बाद एक विकेट भाजपा का गिरता जा रहा है, अब जो सबसे बड़ा विकेट चंपाई सोरेन का है वो भी लग रहा है कि गिर जाएगा। आपकी क्या राय है? कमेंट बॉक्स अपनी राय जरूर दें और ऐसी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए देशनीति। धन्यवाद।